हेलो दोस्तों स्वागता आपका मेरे ब्लॉग में आज हम बचे हुए चावल से सनेक्स बनाएंगे कुरकुरे सनेक्स तो यह कटोरी मैंने एक ले लिया आप कोई भी बरतन एक नापका ले सकते हैं जितने आपको बनाने हूं उस हिसाब से तो मैं एक कटोरी यह उगले हुए चावल ले लूँगे और एक कटोरी चावल का आठा ले लेंगे एक चमत चिली फ्लेक्स ले लिए और एक प्याज ले लिए प्याज ऑप्शनल है आप डालना चाहते हैं तो लस्टन भी ऑप्शनल है पर इसमें लस्टन का सवाद आता है लस्टन जरूर डालना चाहिए आ प्याज लसन मैंने पीस लिये, इसी में अब मैं ये उबले हुए चावल डाल लूँगी एक कटोरी भर के, इन्हें भी इसी में चला लेंगे एक बार, मैंने ये गुमा लिये ये चावल इसमें भी खड़े खड़े रखेंगे, और इसी में ये चावल का आटा डाल लूँग एक बार इसे भी घुमा लेंगे हम यह सारा मैंने एक बड़े बरतन में निकाल लिया है और इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे थोड़े से सवादन उस घर नमक डालेंगे मैं एक छोटा चमस डाल रहीं नमक का अब इसे हम मसल के एक दम चिकना आटा गूंद लेंगे जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं ऐसे ही अगर इसमें कुछ चावल की कलियां रह भी गई होंगी तो वह अच्छी तरह मसल जाएंगी इसमें अटा मैंने गुंद लिया ही इसका हलका सा cuánt अलगा दिया इसमें और इधär रिफाई मैंने गरम करने के लिए रख दिया होड़ा सबने पे घे रगा लिए अब येा अब ये मेरे पास एक ढखकन मैं इससे गोल-गोल गाट लोगी आप इससे नमक पारे की तरह मी बना सकते हैं और ऐसे भी बना सकते हैं तो मैं फोड़े diese बना लोगी यह थोड़े नमक पारे कीशेस Spring में बना लेंगे हम ऐसे नहीं हम एइसे मोड लेंगे और यहां पर से अलका सथ दबा लेंगे people प्रीदे बना लेंगे उसके बाद जिफाइन में डालेंगे ने इने हम कुरकुरे के शेप दे सकताए हैं इनने तोड़ लेंगे इने यह वाले भी हम डाल लेते हैं इसी में तेल में लगा लेते हैं आप इन्हें नमक पारे के भी शेप दे सकते हैं झाल लेते हैं